आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे golmej sammelan के विषय में। ये जो golmej sammelan है, इसका भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान रहा है। ये जो golmej sammelan है ना, ये तीन बार आयोजित किए गए थे। सबसे पहला 1930 में, फिर 1931, फिर 1932 में। और ये तीनों ही golmej sammelan जो है अपने आप में बड़े ही महत्वपूर्ण हैं। हम लोग जानेंगे इस वीडियो में कि ये जो golmej sammelan है क्यों आयोजित किए गए थे, इनकी पृष्ठभूमि क्या थी, भारत की जनता को इन golmej sammelanoं से आखिर क्या लाभ हुआ, ये सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। टॉपिक को शुरू करने से पहले ना, ये जो शब्द है golmej sammelan, इसको थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि भाई ये जो गोल मेज, गोल मेज, देखो गोल मतलब क्या होता है, राउंड, गोल, गोला, गोल मेज, मेज मतलब जो, अ, कुर्सी टेबल होता है ना, जो टेबल होता है उसको मेज बोला जाता है हिंदी में। golmej sammelan, सम्मेलन मतलब सभा, कॉन्फ्रेंस, golmej sammelan, इसको अंग्रेजी में बोलेंगे round table conference, round table conference. आप लोगों ने टीवी वगैरह में जो कोई, अ, फिल्म वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा कि मीटिंग किस तरह से होती है, बैठक जो सम्मेलन है वो नॉर्मली किस तरह से होता है। एक तो वो सम्मेलन होता है जिसमें सामने लोग बैठे हुए होते हैं और, अ, मंच में कुछ लोग जो है बैठ करके अपना जो भी भाषण वगैरह है वो देते हैं, वो एक सम्मेलन होता है। लेकिन जो कॉन्फ्रेंस है, जो बिल्कुल, अ, अ, अधिकारी जो मीटिंग वगैरह चलता है वो किस टाइप से चलता है, कुछ इस तरह का टेबल होता है, आयताकार टेबल होता है, इस टाइप से कुछ टेबल होता है। और जो हेड होता है, जो बॉस होता है, वो कहाँ बैठता है, यहाँ कहीं बैठेगा, और बाकी लोग जो है यहाँ यहाँ बैठेंगे। ऐसे जो अधीनस्थ अधिकारी होंगे ना वो यहाँ बैठेंगे। आप लोगों ने जैसे मूवी वगैरह में, आ, पुलिस वालों का जो मीटिंग देखा होगा तो जो बिल्कुल आईजी होता है या एसपी होता है वो यहाँ बैठा हुआ होता है, और बाकी जो दूसरे अधिकारी होते हैं वो इस तरफ बैठे हुए होते हैं। तो ये जो है बिल्कुल नॉर्मल वाला कॉन्फ्रेंस, नॉर्मल वाला मीटिंग होता है। लेकिन जो golmej sammelan है वो थोड़ा सा अलग होता है। अब यहां पर देखो, यहां पर क्या होता है कि ये हेड है, ये अलग से पता चल रहा है ना, हेड है, तो यहां पर जो है समानता का भाव नहीं है। क्यों? क्योंकि ये अपने आप में दिखा रहा है कि ये बॉस है, इसका जो चेयर है, जो कुर्सी है, जो स्थान है, उसका विशेष महत्व होता है। तो ये एक तरह से असमान वाला चीज है, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट होता है। ऐसा नहीं है कि इसमें, आ, ये व्यक्ति विशेष को, मतलब ये स्थान विशेष को महत्व दिया जा रहा है तो ये खराब है, नहीं, ये भी ठीक है। लेकिन जो golmej sammelan होता है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, वहां पर जो मेज है, जो, अ, टेबल है, वो ऐसा सीधा ना हो करके ऐसा गोल होगा, ऐसा गोल होगा वहां पर टेबल। इसको हम लोग ऐसे बना लेते हैं, ये मान लो आपका हो गया टेबल। आप लोगों ने कई बार देखा भी होगा, अ, इस तरह का राउंड टाइप का होता है बैठने का अरेंजमेंट, अ, न्यूज वगैरह में, तो कुछ वैसे ही टाइप का। तो यहां पर जो है लोग ऐसे बैठेंगे, इस तरफ जो है लोग बैठेंगे। अब यहां पर जो बॉस है, जो मीटिंग को हेड कर रहा है, लीड कर रहा है, तो वो भी इन्हीं में से कहीं बैठेगा। अब आप अगर मान लो उस कमरे में अचानक से चले जाओगे तो आप पता नहीं कर पाओगे कि भैया कौन बॉस है, लेकिन यहां पर आप जाओगे तो बॉस को आराम से पहचान लोगे हाँ ये जो टॉप में बैठा है यही बॉस है। लेकिन यहां पर जो है ऐसा नहीं है, यहां पर जो है सभी लोग जो है बिल्कुल समान रूप से बैठे हुए हैं, कहीं एक कोना नहीं है, कुछ नहीं है, तो सभी जो है समान रूप से बैठे हुए हैं। तो जो भारतीय थे वो काफी समय से ब्रिटिश सरकार से मांग कर रहे थे कि इस तरह से एक golmej sammelan का आयोजन किया जाए, जिसमें जो है हम भारत के जो लीडर हैं और जो ब्रिटेन के जो भी नेता वगैरह हैं वो सब जो हैं एक समान रूप से बैठ करके हम लोग बात कर सके। अगर मान लो कि इस तरह से ब्रिटेन का जो प्राइम मिनिस्टर है या वहां का जो राजा है ऐसे बैठ जाता टॉप में और भारत के लोग इस तरह से बैठते, तो यहां पर एक असमानता का भाव उत्पन्न होता। तो इसीलिए भारतीय जो हैं इस तरह के राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की मांग कर रहे थे। हालांकि इस मांग को बहुत ज्यादा मतलब उग्र तरीके से डिमांड नहीं किया जा रहा था, लेकिन फिर भी जो है थोड़ा बहुत वो डिमांड कर रहे थे। और अंग्रेजों को भी लगा कि ये बड़ा अच्छा तरीका है भारतीयों को संतुष्ट करने का, क्योंकि यहां पर जो है समानता का भाव प्रकट हो रहा है। भारत के जितने भी नेता है, अगर मान लो इस तरह से मीटिंग होता और वहां पर जो है कांग्रेस वाले को थोड़ा सा सामने बिठा दिया जाता, वही मुस्लिम लीग वाले को इधर बिठा दिया जाता, तो उससे वो लोग क्या समझते कि भाई हमको दूर बिठा रहे हैं, हमको महत्व नहीं दे रहे हैं। लेकिन यहां पर क्या होगा कि अगर इधर कांग्रेस बैठे, कहीं भी बैठे, तो यहां पर सब जो है बिल्कुल समान रूप से होंगे। ये जो है बिल्कुल समानता का भाव प्रकट करता है golmej sammelan। तो इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। ये था golmej sammelan। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई ये जो तीन golmej sammelan जो हुए थे वो कब कब हुए थे, किस तरह से हुए थे, उस पर हम लोग थोड़ा सा नजर डाल लेते हैं। थोड़ा सा क्या उसको हम लोग डिटेल में ही जानेंगे, वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है, लेकिन तीनों golmej sammelan को हम लोग डिटेल में जानेंगे। सबसे पहला चीज तो आपको ये करना है भाई कि ये जो golmej sammelan है ना, ये तीन हुआ था, तो इनका आपको समय याद रखना है। बहुत बार जो है ये पूछा गया है, जोड़ी मिलाओ में अलग-अलग तरीके से पूछ लेता है कि पहला golmej sammelan कब हुआ, दूसरा कब हुआ, इस तरह से। <coughs> सॉरी, तो जो पहला golmej sammelan है ये शुरू होता है 12 नवंबर, 12 नवंबर 1930, <coughs> माफी चाहूंगा, समाप्त हुआ था 19 जनवरी 1931। 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक, तो लगभग लगभग ये 12 नवंबर, लगभग 3 महीना लगभग ये चला है, ये वाला जो प्रथम golmej sammelan है। इसके बाद जो दूसरा golmej sammelan है वो शुरू हुआ था 7 सितंबर। दूसरा कब शुरू हुआ था? 7 सितंबर 1931। दूसरा कब हुआ? 7 सितंबर 1931 और ये समाप्त हुआ 1 दिसंबर, 1 दिसंबर 1931। अब जो तीसरा है ये शुरू हुआ था 17 नवंबर या सितंबर, थोड़ा सा मैं चेक कर लेता हूं नहीं तो मिस्टेक हो जाता है। तो ये शुरू हुआ था 17 नवंबर 1932, 17 नवंबर 1932 और खत्म हुआ था 24 दिसंबर 1932। तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। अभी सबको हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो जो प्रथम golmej sammelan है ये 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक चला था। अब अगर आप लोगों को ध्यान हो तो ये जो समय है, ये जो कालखंड है भाई, इस समय देश में क्या चल रहा था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था ना इस टाइम। तो जो कांग्रेस है उसने इसमें भाग नहीं लिया था। उस पर देखो दूसरा जो है ये 7 सितंबर 1931 को शुरू हुआ और 1 दिसंबर 1931 को समाप्त हुआ। तीसरा शुरू होता है 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक चला। तो यहां पर देखो जो सबसे पहला वाला है वो सबसे लंबे समय तक चला है, उसके बाद दूसरा वाला जो है थोड़ा उससे कम, फिर तीसरा वाला जो है सबसे कम समय तक चला है। नवंबर में शुरू हुआ, 17 नवंबर में, 24 दिसंबर में खत्म हो गया। और जबकि ये जो है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, अच्छा ये भी खासा लंबा चला है ना, सितंबर चला, अक्टूबर चला, नवंबर चला, ये सबसे कम चला है, लेकिन ये सबसे कम चला। इसका आप लोग दिन निकाल लीजिएगा कितना कितना दिन हो रहा है, 12 नवंबर से 12 दिसंबर, 12 जनवरी और उसके बाद फिर 19 जनवरी, ये लगभग लगभग चला है 60 और 75 दिन लगभग लगभग कुछ चला है, निकालिएगा आप लोग। ये 7 सितंबर, 7 अक्टूबर, 7 नवंबर, आ, ये लगभग चला है मेरे ख्याल से 80 दिन के आसपास। तो ये आप लोग निकाल लीजिएगा। सबसे कम समय तक कौन चला है? 17 नवंबर, ये वाला तीसरा वाला। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई इसके पृष्ठभूमि कैसे तैयार हुई। हम लोगों ने पढ़ा था साइमन कमीशन के बारे में। साइमन कमीशन जिसका गठन हुआ था सन 1927 में, जिसका आगमन भारत में होता है 1928 में। साइमन कमीशन क्यों आया था भारत? तो वो जो है 1919 के अधिनियम भारत में किस तरह से काम कर रहा है, उसमें क्या बदलाव किया जा सकता है, भारतीयों को और कितने अधिकार दिए जा सकते हैं, इन सब विषयों में वो जांच पड़ताल करने को, आ, साथ ही साथ जो भी वो सुझाव वगैरह देगा, ये सब करने आया हुआ था साइमन कमीशन। अब जो है साइमन कमीशन की रिपोर्ट जब प्रस्तुत होगी उसके बाद जो है इस तरह का golmej sammelan हम लाएंगे, ये अंग्रेजों का दावा था। साइमन कमीशन के बाद ही नेहरू रिपोर्ट आता है, फिर जिन्ना के 14 सूत्रीय मांग ये आता है, ये सब चीजें हैं ना। उसके बाद देखिएगा अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस, अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन ने ब्रिटिश सरकार की तरफ से एक घोषणा किया कि जैसे ही आ, साइमन कमीशन की रिपोर्ट प्रस्तुत होगी हम लोग जो है golmej sammelan आयोजित करेंगे। और इसी के कुछ दिनों बाद वायसराय ने ऐसी घोषणा की, इसी के कुछ दिनों बाद जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसने क्या बोला कि आप लोग जो है golmej sammelan आयोजित कर रहे हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग उसका स्वागत करते हैं, शामिल भी होंगे, लेकिन आप जो है ये बता दीजिए कि ये जो golmej sammelan आप लोग आयोजित कर रहे हो इसमें हमको डोमिनियन स्टेटस दोगे या फिर डोमिनियन स्टेटस देने के लिए कोई नया डेट दोगे, नई तारीख दोगे। ये चीज आप लोग जो है हमको क्लियर कर दीजिए कि हमको कोई नया तारीख दोगे या फिर हमको जो हम डिमांड कर रहे हैं उसको पूरा करोगे, मांग पूरा करोगे या फिर कोई नया डेट दोगे। तो जो इरविन है वायसराय वो इस पर कोई जवाब नहीं देता है। तो इससे जो है कांग्रेस वाले फिर मतलब बोलते हैं कि भैया ये जो golmej sammelan है बेकार है और हम लोग जो है golmej sammelan का बहिष्कार करेंगे, उसमें शामिल नहीं होंगे। इसी के बाद फिर दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में क्या हुआ था, लाहौर अधिवेशन, जिसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना पूर्ण लक्ष्य डोमिनियन स्टेटस से हटा करके पूर्ण स्वराज्य को अपना लक्ष्य बना लिया। 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है और इसी के बाद जो है महात्मा गांधी जी फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू कर देते हैं। नमक कानून, नमक कानून का उल्लंघन किया गया था ना, दांडी यात्रा की थी, सारा कुछ हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा हुआ है। अब इसी बीच क्या होता है, 1930 में साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी। अब जैसा कि वायसराय ने ब्रिटिश सरकार की तरफ से यह घोषणा किया था कि जैसे ही साइमन कमीशन अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा हम लोग जो है golmej sammelan का आयोजन करेंगे। लेकिन ये जो golmej sammelan है जब आयोजित किया गया, कब से कब तक भैया, तो 12 नवंबर 1930 को ये शुरू होता है और 19 जनवरी 1931 तक ये चला था। तो इस समय तो सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था और ब्रिटिश सरकार चाहती थी कि कांग्रेस के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल हों, लेकिन जो कांग्रेस था वो तो भाई पहले से ही बोल दिया था कि हम golmej sammelan का बहिष्कार करेंगे, उसमें भाग नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो वायसराय ने जब घोषणा की थी कि हम लोग golmej sammelan लाएंगे, तो कांग्रेस वालों ने क्या बोला कि बताओ कि आप लोग इसमें डेट कोई नई तारीख दोगे या फिर सीधा जो आप हमको देने वाले हो डोमिनियन स्टेटस हो या कुछ भी हो वो देने की प्रक्रिया शुरू करोगे या फिर कोई नई तारीख दोगे। देखो जो अंग्रेज थे ना वो भारतीयों को सिवाय तारीख के कुछ नहीं देते थे, तारीख पर तारीख, जो सनी देओल का डायलॉग है ना वैसे ही। और golmej sammelan में कुछ खास होता भी नहीं है, तो इसी कारण से लोग जो है बहिष्कार करते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन में अपना लगे रहते हैं। तो कांग्रेस को हम लोग थोड़ा भूल जाते हैं, कांग्रेस ने प्रथम golmej sammelan में भाग नहीं लिया था। कई बार पूछा गया है। देखो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है ना उसने केवल और केवल एक ही golmej sammelan में भाग लिया था, जो दूसरा वाला है, महात्मा गांधी जी गए हुए थे दूसरे golmej sammelan में। बाकी पहला golmej sammelan, दूसरा golmej sammelan भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया, इसका बहिष्कार किया। ध्यान रखेंगे इस चीज को, बहुत सारे बच्चे जो है इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज होने वाला कोई भी इसमें बात नहीं है। पहला पहला और तीसरा में भाग नहीं लिया, दूसरे वाले में भाग लिया। पहले वाले golmej sammelan की चर्चा करते हैं। तो जो पहला golmej sammelan है, सबसे पहला चीज तो आपको ये वाला डेट याद रखना है, 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931। मैं इसको बार-बार इसलिए दोहरा रहा हूं ताकि आपके दिमाग में ये चीज जो है बिल्कुल बैठ जाए, क्योंकि अक्सर पूछा जाता है और क्रोनोलॉजी के रूप में भी पूछा जाता है, क्योंकि ये जो 1930 है, इससे पहले का भी अगर हम लोग दो वर्ष ले लें, 1928 से लेकर के ना 1932 तक भारतीय राजनीति में काफी सारी घटनाएं घटित हुई है। इसी बीच जो है जो क्रांतिकारी घटनाएं हैं, चाहे वो असेंबली बम कांड हो, भगत सिंह को फांसी दिया जाना हो, या फिर चंद्रशेखर आजाद उन्होंने अपना बलिदान दिया हो। इसके अलावा जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है वो अपना अलग से कभी नेहरू रिपोर्ट आ रहा है, कभी जिन्ना के 14 सूत्रीय मांग आ रहे हैं, कभी गांधी जी के 11 सूत्रीय मांग आ रहे हैं, कभी दांडी यात्रा, कभी गांधी जी की गिरफ्तारी, कभी नेहरू की गिरफ्तारी, कभी ये golmej sammelan। तो ये क्रोनोलॉजी में बहुत पूछा जाता है। मैं बताऊंगा आप लोगों को, क्रोनोलॉजी पर भी एक बढ़िया वीडियो लेकर के आऊंगा, तो इसको ध्यान में रखना है आपको डेट बिल्कुल। तो देखो पहला golmej sammelan कब से कब तक हुआ ये आप लोगों को याद आ गया होगा। अब देखिएगा पहले golmej sammelan में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसने भाग नहीं लिया। तो भैया किन लोगों ने भाग लिया? टोटल इसमें उन्यासी, सॉरी उन्यासी नहीं, नवासी, एटी नाइन, नवासी सदस्यों ने इसमें भाग लिया था। कितने सदस्यों ने? सॉरी नवासी प्रतिनिधियों ने, प्रतिनिधि बोलना ज्यादा उचित रहेगा। तो इसमें जो है नवासी प्रतिनिधियों ने भाग लिया था भारत की तरफ से। नवासी प्रतिनिधि, ये जो golmej sammelan है, नवासी प्रतिनिधियों ने यहां भाग लिया था। और इन नवासी प्रतिनिधियों में कौन-कौन थे ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। मतलब कि, अ, पूरे नवासी लोगों को तो याद नहीं रखना है, लेकिन कौन-कौन थे, मतलब जैसे कि, अ, किस वर्ग से कितने लोग थे। तो सत्तावन प्रतिनिधि थे यहां पर, अ, ब्रिटिश भारत से, ब्रिटिश सरकार द्वारा मनोनीत सत्तावन सदस्य या सत्तावन प्रतिनिधि। यहां से जो सत्तावन प्रतिनिधि हैं ये ब्रिटिश भारत से, मतलब कि जहां पर अंग्रेज सीधे शासन करते थे ना, वो कहलाता था ब्रिटिश भारत। देखो भारत में दो तरह का क्षेत्र था जिस पर अंग्रेज शासन करते थे। एक था ब्रिटिश भारत जिसमें अंग्रेज प्रत्यक्ष रूप से शासन करते थे। दूसरा होता था जो राजे रजवाड़ों का क्षेत्र होता था ना, जिनको रियासत का दर्जा दिया गया था, जिनकी संख्या लगभग लगभग, अ, पांच सौ बासठ के आसपास थी। ब्रिटिश भारत में पांच सौ बासठ के आसपास रियासतें थी। वहां पर जो राजा महाराजा हैं उनका शासन चलता था और उनके ऊपर अंग्रेजों का शासन चलता था। तो वहां पर अप्रत्यक्ष अंग्रेजों का शासन था। और वहीं काफी सारे ऐसे क्षेत्र थे जहां पर सीधे अंग्रेजों का शासन होता था, तो वो कहलाता था ब्रिटिश भारत। और इस तरह के क्षेत्र किस, अ, इस तरह का जो क्षेत्र था, एरिया था, वो बहुत ज्यादा था, उसका क्षेत्रफल बहुत ज्यादा था। जैसे कि जिसको हम लोग प्रेसिडेंसी बोलते हैं ना, जो प्रांत हम लोग बोलते हैं, जैसे कि बंबई प्रेसिडेंसी हो गया, संयुक्त प्रांत हो गया, मध्य प्रांत हो गया, बंगाल हो गया, पंजाब हो गया, सिंध हो गया, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत हो गया, मद्रास हो गया, तो ये सब जो हैं प्रत्यक्ष ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में थे। तो इस तरह का जो क्षेत्र था वो क्या कहलाता था, ब्रिटिश भारत। तो इस तरह का जो क्षेत्र था ब्रिटिश भारत, वहां से सत्तावन प्रतिनिधियों को ब्रिटिश सरकार द्वारा चुना गया था। देखो जो गोलमेज सम्मेलन है उसमें जो प्रतिनिधि है, कौन लोग भाग लेंगे, उनको ब्रिटिश सरकार ने चुना था। खास उनको इनविटेशन दिया गया था कि भाई आप जो है golmej sammelan में आइए। अब उसका जाए या न जाए ये उस पर डिपेंड करता था, तो ब्रिटिश सरकार ने ही चुना था। तो ये ब्रिटिश भारत से सत्तावन प्रतिनिधियों को जो कि ब्रिटिश सरकार ने चुना था। तो ये उसके बाद देखिएगा सोलह प्रतिनिधि, सोलह प्रतिनिधि ये थे देसी रियासतों से, जो राजे रजवाड़े थे उन्होंने भी अपने प्रतिनिधियों को भेजे थे। तो रियासतों से सोलह प्रतिनिधि, पांच सौ बासठ के करीब रियासत थे ना। उसके बाद जो सोलह सदस्य हैं, उसके बाद जो सोलह सदस्य हैं ये थे ब्रिटिश संसद से। कहां से? ब्रिटिश संसद से, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है ना, वहां से थे सोलह सदस्य। और यहां पर तीन दल, ब्रिटेन में तीन दल उस समय प्रमुख हुआ करते थे। एक था लिबरल पार्टी, उदारवादी दल, इसके सदस्य भी थे इसमें लिबरल पार्टी के। उसके बाद लेबर पार्टी, कंजर्वेटिव पार्टी, तीन पार्टियों के नाम याद रखना है। लिबरल पार्टी उदारवादी, कंजर्वेटिव पार्टी ये रूढ़िवादी, उसके बाद लेबर पार्टी मतलब जो श्रम दल है ना, ये तीन। तो तीनों पार्टियों के, तीनों दलों के ब्रिटिश संसद के सदस्य, उनकी संख्या कितनी थी? सोलह, जो इस प्रथम golmej sammelan में भाग लेते। ये चीज पूछा गया है, ध्यान रखना, पूछा जाता है। टोटल नवासी प्रतिनिधि, जिसमें से सत्तावन ब्रिटिश भारत से ब्रिटिश सरकार ने चुने थे, सोलह प्रतिनिधि जो है भारत के रियासतों से राजे रजवाड़ों के द्वारा, और सोलह प्रतिनिधि ब्रिटिश संसद के सदस्य। यहां मैं संसद लिख देता हूं, ब्रिटिश सदस्य लिख दिया हूं, ब्रिटिश संसद के सदस्य। किसी का आपको नाम वगैरह याद रखने की आवश्यकता नहीं है, कुछ का नाम याद रखेंगे, जैसे कि मोहम्मद अली जिन्ना, वो भी यहां पर गए हुए थे। उसके बाद भीमराव अंबेडकर, देखिएगा जो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर थे ना, वो ऐसे व्यक्ति थे जो तीनों golmej sammelan में भाग लिए थे। प्रथम वाले में भी गए थे, द्वितीय वाले में भी गए थे, तृतीय वाले में भी गए थे। बाबा साहेब अंबेडकर के ऊपर एक बढ़िया मूवी है, आप उसको जरूर से देखिएगा, उसमें भी दिखाया गया है कि किस तरह से उनके पास golmej sammelan में भाग लेने के लिए निमंत्रण आता है, तो देखिएगा उसको जरूर। तो यहां पर ये जो प्रथम गोलमेज सम्मेलन था ये सफल नहीं हो सका था, ध्यान रखना, ये सफल नहीं हो सका था, असफल रहा था। अब क्यों असफल हुआ था उस पर भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। अच्छा, उससे पहले एक चीज मैं बताना चाहूंगा कि भारत के जो दल थे ना, जैसे उस समय के जो भी संगठन थे उनमें से कौन-कौन से भाग लिया था उसको थोड़ा सा आप लोग जानिएगा। एक तो था भैया मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग ये पूछा भी गया है, मुस्लिम लीग जो मोहम्मद अली जिन्ना है वो गए हुए थे। हिंदू महासभा, हिंदू महासभा ये लोग भी यहां पर गए हुए थे, हिंदू महासभा वाले भी। उसके बाद इसको मैं ऐसे कर लेता हूं, हाँ ये आखिर तक रहेगा, हिंदू महासभा। उसके बाद देखिएगा दलित, दलित, उसके बाद रियासत, ये चार चीज आप लोग ध्यान रखेंगे। अब यहां पर जो दलित हैं उनका नेतृत्व कौन कर रहे थे, तो बाबा साहब अंबेडकर। वहीं जो मुस्लिम लीग, इनका नेतृत्व कौन कर रहे थे भाई, मोहम्मद अली जिन्ना, ये ध्यान रखना। अब ये जो है प्रथम जो गोलमेज सम्मेलन है ये असफल रहा, तो असफल होने के पीछे क्या कारण था इसको देखिएगा। तो जितने भी दल, जितने भी प्रतिनिधि यहां पर गए थे और वो अपने जिस भी वर्ग का, जिस भी समाज का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, तो वो लोग जो है सिर्फ अपने हितों को देख रहे थे। जैसे कि जो मुस्लिम लीग के जो प्रतिनिधि थे वो जो है अपने वर्ग के हितों को सर्वोपरि रख रहे थे। जो मोहम्मद अली जिन्ना थे ना, जिन्होंने चौदह सूत्रीय मांग रखा था, जिन्ना के चौदह सूत्र, इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, देखिएगा। तो जिन्ना जो है यहां पर अपने चौदह सूत्रीय मांग को लेकर के गए थे, भाई बाकी सब तो ठीक है, आप हमको जो है ये चौदह जो डिमांड है इसको आप लोग दीजिए, बाकी जो भी आपको दो या न दो उससे अपने को कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम जो चौदह चीज मांग रहे हैं वो आप हमको दो। ये कौन बोल रहा था, मुस्लिम लीग के लोग। वहीं जो दलित थे, मतलब कि बाबा साहब अंबेडकर, वो क्या मांग कर रहे थे कि जिस तरह से मुसलमानों को, सिखों को, एंग्लो इंडियन को, ईसाइयों को पृथक निर्वाचन, जो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली लागू हुआ था ना 1909 के अधिनियम के तहत मुसलमानों को मिला, फिर 1919 में सिखों को मिला, जो भारतीय ईसाई हैं, मतलब कि जो एनआरआई हैं, क्या कहेंगे उनको, अभी मैंने बोला था एंग्लो इंडियन, उन सबको भी मिल गया था पृथक निर्वाचन प्रणाली का अधिकार। तो वो चीज जो है दलित भी मांग रहे थे, मतलब कि बाबा साहब अंबेडकर वो क्या चाहते थे, दलितों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल वो मांग करना चाहते थे, मतलब कि हिंदुओं से अलग दलितों को जो है पृथक निर्वाचन मिलना चाहिए, इसका अधिकार। तो ये जो है बाबा साहब अंबेडकर का मांग था। आगे चल करके फिर वो जो पूना समझौता होता है ना, उसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, वो इन्हीं सब चीजों को लेकर के। उसके बाद जो हिंदू महासभा वाले थे, ये चाहते थे कि संयुक्त निर्वाचन प्रणाली लागू किया जाए, मतलब कि न तो मुस्लिमों को कुछ मिले न दलितों को कुछ मिले, सबका जो है संयुक्त रूप से निर्वाचन प्रणाली लागू हो। तो यहां पर क्या हो रहा था, कि सब एक तरह से जो है अपने अपने वर्ग के हितों को ही ध्यान में रख रहे थे। और यहां पर एक चीज आप लोग समझिएगा कि जो ब्रिटेन के लोग हैं, मतलब कि जो ब्रिटिश सरकार है, वो भारत को इतनी जल्दी आजादी क्यों देगी भला? वो बल्कि चाहती थी कि यही हो, मुस्लिम लोग जो है अपनी मांग रखें, दलित अपनी मांग रखें, हिंदू अपनी मांग रखें, सब अपनी मांग रखें और सब आपस में जो है लड़ते भिड़ते रहें और जो अंग्रेज हैं वो भारत में आराम से शासन करते रहें। यही अंग्रेज चाहते थे। और ये जो था ना golmej sammelan, जो गोल मीटिंग होगा, सब जो है समान रूप से बैठ के बातें करेंगे, चर्चा करेंगे, ये बिल्कुल दिखावा था। हालांकि देखने में तो एक तरह से लग रहा है कि समान, समानता के साथ बैठ के बातें कर रहे हैं, लेकिन इसमें जो अंग्रेज थे वो अपनी फूट डालो और राज करो की नीति, उनकी जो नीति थी उसमें बिल्कुल सफल रहे। तो यहां पर वो लोग मुस्लिम बोल रहे हैं कि हमारी जो चौदह सूत्रीय मांग है भाई ये हमको चाहिए, बाबा साहेब अंबेडकर बोल रहे हैं हमको जो है अलग से निर्वाचक मंडल बना के दो, हिंदू महासभा वाले कुछ और मांग रहे हैं। इसके अलावा जो रियासत थे, जो राजे रजवाड़े गए हुए थे, ये लोग भी जो है ना, जो जैसे कि नेहरू रिपोर्ट में हम लोगों ने देखा था कि केंद्र को अधिक शक्तिशाली बनाया जाए, अलग-अलग उन्होंने शक्तियों की बात की थी, काफ़ी सारी चीज़ें, तो उन सब चीज़ों से जो राजे रजवाड़े हैं वो सहमत नहीं हो रहे थे। तो यहाँ पर सब जो है आपस में उलझ जाते हैं और इसका कोई निर्णय नहीं निकल पाता है। तो ये पूरी तरह से जो है विफल हो गया था प्रथम golmej sammelan, तो ये ध्यान रखना। अब हम लोग बात करते हैं द्वितीय golmej sammelan की। द्वितीय golmej sammelan, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्यों पूछे जाते हैं? क्योंकि महात्मा गांधी अर्थात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसमें भाग लिया था। स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप लोग ले सकते हो, ये सारा कुछ पूछा जाता है और ये कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था वो भी पूछा जाता है। द्वितीय golmej sammelan कब से कब तक हुआ था? तो 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक हुआ था प्रथम, द्वितीय golmej sammelan। तो इसको ध्यान में रखना, दूसरा वाला ये आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ये ऐसा पूछा जाता है। तो पहला हो गया, अब आते हैं दूसरे नंबर पर। 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक दूसरा golmej sammelan। अब देखिएगा, जो महात्मा गांधी जी थे उन्होंने भारत में छेड़ रखा था सविनय अवज्ञा आंदोलन, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहले ही फैसला कर लिया था, अपना निर्णय भी सुना दिया था कि हम जो है golmej sammelan में भाग नहीं लेंगे। और इसी कारण कांग्रेस के किसी भी प्रतिनिधि ने प्रथम golmej sammelan में भाग नहीं लिया था, ध्यान रखना। अब क्या होता है कि जो प्रथम golmej sammelan है भाई वो पूरी तरह से विफल हो गया, फ्लॉप हो गया। अब जो भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था ना, उससे ब्रिटेन की पूरे दुनिया भर में अंतरराष्ट्रीय स्तर पर बहुत ज्यादा फजीहत भी हो रही थी। गांधी जी ने दांडी यात्रा की 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक साबरमती आश्रम से दांडी तक वो पैदल जाते हैं, और इस बीच उनके साथ भारत ही नहीं दुनिया भर के बड़े-बड़े जो पत्रकार थे वो भी उनके साथ होते। एक ब्रिटिश पत्रकार का, सॉरी, एक अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर का मैंने जिक्र किया था, और उस अमेरिकी पत्रकार के द्वारा जो भी कुछ भारत में हो रहा था ना, दांडी यात्रा के समय हो या जो धरसाना जो नमक कारखाना था वहां पर जो भी हुआ, इसके अलावा और जो कुछ भी हुआ सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय में, तो वो जो वेब मिलर था ना, उसने इन खबरों को भारत के बाहर तक पहुंचा दिया। इससे जो है पूरे दुनिया के लोगों ने जाना कि जो ब्रिटिश सरकार है वो भारत में किस तरह से अत्याचार कर रही है। तो उस समय के जो वायसराय थे लॉर्ड इरविन, अच्छा ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे कि ये जो golmej sammelan हुआ इस समय भारत के वायसराय कौन थे, तो लॉर्ड इरविन। कौन थे भैया? इरविन, <coughs> माफी चाहूंगा, इरविन। आप लोग सामने जो है वायसराय लॉर्ड जो भी लगाना है लगा लो, वायसराय लॉर्ड इरविन। इसके बाद जो ब्रिटेन का जो प्रधानमंत्री था वो था Ramsay MacDonald, Ramsay MacDonald, Ramsay MacDonald. अभी जो था ना डोनाल्ड ट्रंप, वही वाला डोनाल्ड, ये क्या लिख रहा हूं मैं, ना लिखना था ना, डोनाल्ड। ये ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। कौन था ये? ब्रिटेन का प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड, और ये भारत का वायसराय। तो इसी के समय में ये golmej sammelan वाला दिखावा ब्रिटिश सरकार द्वारा किया गया। अब जो है, हम लोग वापस आते हैं अपने टॉपिक पर। तो गांधी जी ने जो है बड़े बेहतरीन तरीके से सविनय अवज्ञा आंदोलन को चला रखा था और पूरे देश भर में इस आंदोलन को काफी मतलब तवज्जो दिया गया। दक्षिण में हो या फिर पूर्वोत्तर में हो, पश्चिमोत्तर में भी हम लोगों ने देखा ना, जो खान अब्दुल गफ्फार खां थे उन्होंने भी गांधीवादी तरीके से आंदोलन चलाया था। तो जो इरविन था इसके ऊपर बिल्कुल प्रेशर पड़ रहा था। रैमजे मैकडोनाल्ड मतलब बार बार उसको खत वगैरह लिखता रहा कि भाई तुमने क्या रायता फैला रखा है, हम लोगों ने golmej sammelan बुलाया लेकिन कांग्रेस का कोई भी प्रतिनिधि इसमें शामिल नहीं हुआ। अब जो golmej sammelan, जो पहला golmej sammelan था, उसकी असफलता से ब्रिटिश सरकार यह पूरी तरह से समझ गई थी कि कांग्रेस के प्रतिनिधियों से बात किए बगैर भारत का जो भी आ, समस्या है, जो भी मुद्दा है, वो जो है हम उसको सुलझा नहीं सकते। ये चीज वो समझ गई थी। अगर भारतीयों को कुछ थोड़े से और अधिकार अगर देने हैं या कुछ भी किसी भी तरह से भारत में स्थिति को ठीक करना है तो उसके लिए कांग्रेस के प्रतिनिधियों से बात करना बिल्कुल जरूरी है। तो इसके ऊपर काफी प्रेशर था कि किसी भी तरह से कांग्रेस के लोगों को, मतलब कि महात्मा गांधी को मना बुझा करो, समझाओ उनको, जो है बिल्कुल बताओ कि आप इसमें शामिल हो। तो अब जो है इरविन वो क्या करता है, चूंकि महात्मा गांधी जी जितने भी बड़े-बड़े कांग्रेस के लीडर थे, चाहे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू हो या कोई भी उस समय के बड़े-बड़े नेता, सबको जेल में डाल दिया गया था। जो जवाहरलाल नेहरू थे, 14 अप्रैल 1930 को उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। उसके बाद जो महात्मा गांधी थे उनको 4 मई 1930 को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो काफी सारे काफी सारे नहीं, अधिकतर बड़े-बड़े नेता जो है जेल में बंद थे। तो यहां पर इरविन, क्योंकि इसके ऊपर दबाव था, तो इरविन क्या करता है, ताकि जो कांग्रेस के लोग हैं उनसे हम लोग बात कर सके, इसी उद्देश्य से 25 जनवरी 1931 को महात्मा गांधी सहित जितने भी बड़े-बड़े नेताओं को, कांग्रेस के नेताओं को गिरफ्तार करके जेल में डाला गया था, सबको बिना किसी शर्त के रिहा कर दिया जाता है। कब? 25 जनवरी 1931 को। कुछ किताबों में आपको 26 जनवरी भी देखने को मिलेगा। तो गांधी जी भी रिहा हो गए, सब रिहा हो गए। अब जो है गांधी जी और भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन के मध्य समझौता के लिए पत्र व्यवहार शुरू हो जाता है कि भाई, मतलब अंग्रेज सरकार एक तरह से झुक जाती है, गांधी जी को बोलती है कि भैया हम झुक रहे हैं, आप जो है बताओ क्या क्या मांगे हैं। तो दोनों के मध्य जो है शुरू में पत्र व्यवहार होता है और उसके बाद फिर बैठक शुरू होती है, जिसको हम लोग गांधी इरविन समझौता के नाम से जानते हैं ना, पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस, पांच मार्च 1931 इस दिन जो है गांधी इरविन समझौते पर दोनों जो महात्मा गांधी हैं और वायसराय लॉर्ड इरविन, दोनों जो हैं गांधी इरविन समझौते में हस्ताक्षर करते हैं। और इसमें समझौता हुआ था, जो इरविन है ब्रिटिश सरकार की तरफ से गांधी जी की काफी सारी चीजों को, डिमांड को मानता है, ठीक है, ये चीजें हमको मान्य है, स्वीकार्य है। वही गांधी जी भी अंग्रेज सरकार की काफी चीजों को मानती है। समझौता होता है तो ऐसे ही होता है ना, दो पक्षों के बीच समझौता होता है और दोनों पक्ष जो है एक दूसरे की बातों को, एक दूसरे की शर्तों को स्वीकार करते हैं और किसी में कुछ दिक्कत हो तो उसको फिर सुलझाने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर दोनों के बीच समझौता हुआ, ठीक है, हम आपकी ये बात मानेंगे, हम आपकी वो बात मानेंगे, इस टाइप से। तो इन शर्तों में, इन शर्तों में जो इरविन था, जो ब्रिटिश सरकार था, उन्होंने महात्मा गांधी के समक्ष एक शर्त रखा था कि आप लोग जो है golmej sammelan में भाग लोगे, दूसरा वाला golmej sammelan, क्योंकि पहला वाला golmej sammelan तो खत्म हो गया ना 19 जनवरी 1931 को, और उसके बाद तो गांधी जी को छोड़ा गया। तो जो दूसरा golmej sammelan आयोजित किया जाएगा उसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सम्मिलित होगा। तो गांधी जी ने इस शर्त को स्वीकार कर लिया। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि महात्मा गांधी जी ने द्वितीय golmej sammelan में क्यों भाग लिया, तो भाई ये गांधी इरविन समझौते का ही एक हिस्सा था, शर्त था, जिसको गांधी जी ने स्वीकार किया था। और गांधी जी को भी लगा होगा चलो भैया देख लेते हैं क्या बला है इनका, क्या बात करेंगे, क्या निर्णय होता है। हालांकि गांधी जी को golmej sammelan से कोई उतना ज्यादा वो नहीं था, मतलब भरोसा नहीं था कि कुछ खास हाथ लगेगा, फिर भी गांधी जी ने स्वीकार कर लिया। अब इसके बाद फिर क्या होता है, जो चंद्रशेखर आजाद हैं उनकी शहादत होती है, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, इनको फांसी दी जाती है। फिर कराची अधिवेशन होता है, काफी कुछ होता है। अब जो है जो दूसरा golmej sammelan है ये शुरू होता है 7 सितंबर 1931 को और खत्म होता है 1 दिसंबर 1931 को। अब यहां पर जो महात्मा गांधी जी है ना, वो आ, आ, एक मिनट, हाँ 29 अगस्त, एक मिनट इसको मैं कंफर्म कर लेता हूं। गांधी जी जो है यहाँ से निकलते हैं, मतलब अपना जो द्वितीय golmej sammelan में भाग लेने के लिए गांधी जी जो हैं 29 अगस्त 1931 को भारत से निकलते हैं। 29 अगस्त 1931 गांधी जी जो हैं, एक जहाज का नाम याद रखेंगे, एस एस राजपुताना। ये पूछा गया है कि गांधी जी किस जहाज से द्वितीय golmej sammelan में भाग लेने के लिए गए थे। तो ये कब निकले? 29 अगस्त 1931 को। और कब पहुंचते हैं लंदन? तो ये पहुंचते हैं 12 सितंबर, 12 सितंबर 1931 को ये पहुंचते हैं। उस टाइम पे जो आ, समुद्री यात्रा है थोड़ा सा सुगम हो गया था। पहले तो महीनों महीनों लग जाता था, लेकिन इस समय तक थोड़ा सा जो है कम समय में ट्रेवल हो जाता था। आज के समय में तो एक ही दिन में पहुंचा जा सकता है। तो 29 अगस्त 1931 को महात्मा गांधी जी एसएस राजपूताना नामक जहाज में सवार होकर के लंदन के लिए निकलते हैं golmej sammelan में भाग लेने के लिए। पहुंचते कब है? 12 सितंबर 1931। अब यहां पर ध्यान देना, 12 सितंबर 1931 को महात्मा गांधी जी कहां पहुंचे? लंदन में। जबकि द्वितीय golmej sammelan कब शुरू हुआ था? 7 सितंबर 1931। मतलब कि golmej sammelan आयोजित हुए 5 दिन हो गया था, उसके बाद गांधी जी जो हैं यहां पहुंचते हैं 12 सितंबर 1931 को। ध्यान रखना, यह भी अपने आप में एक बहुत मतलब पूछा गया चीज है। अब यहां पर क्या कुछ हुआ था इसको हम लोग जान लेते हैं। यहां पर गांधी जी के साथ और भी कुछ लोग गए हुए थे। दो लोगों का नाम याद रखेंगे, एक तो भाई गांधी जी इसमें सम्मिलित हुए थे, गांधी जी। उसके बाद देखिएगा एनी बेसेंट, एनी बेसेंट। गांधी जी जो है ब्रिटिश सरकार के खर्चे पर गए हुए थे। गांधी जी को स्पेशल निमंत्रण मिला था। जैसे golmej sammelan में भाग लेने वाले लोगों को जो है स्पेशल निमंत्रण दिया जाता था कि आप लोग आइए, और उनका आने जाने का खर्चा भी उठाया जाता था। तो गांधी जी वो गए थे सरकारी खर्चे पर। उसके बाद जो एनी बेसेंट हैं और मदन मोहन मालवीय, इनको बुलावा नहीं आया था, तो ये अपने खर्चे पर गए हुए थे, मदन मोहन मालवीय। तो इनका जो खर्चा है इन्होंने स्वयं उठाया था, मदन मोहन मालवीय और एनी बेसेंट। यहां पर जो एनी बेसेंट थी ना, इन्होंने द्वितीय golmej sammelan में महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था। यह भी काफी बार पूछा गया है कि किसने महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था। उसके बाद देखिएगा गांधी जी भाई अकेले तो नहीं गए होंगे ना, उनके साथ और भी लोग गए होंगे। तो कौन-कौन गया था? तो महादेव देसाई, उनके जो आ, वो थे, क्या कहते हैं, आ, उनके क्या कहना चाहिए, जो सेक्रेटरी थे ना, महा-, महादेव देसाई, सचिव उनके महादेव देसाई, ये उनके साथ थे।
उसके बाद देवदास गांधी, गांधी जी के बेटे, ये गए हुए थे देवदास गांधी। मीराबेन, ये भी गांधी जी के साथ गई हुई थी मीराबेन। मीराबेन जो कि गांधी जी की एक तरह से उनकी सहायिका थी, वो भी उनके साथ वहां गई हुई थी। इसके बाद एक और नाम याद रखेंगे, घनश्याम दास बिड़ला। घनश्याम दास बिड़ला, ये सब जो है गांधी जी के साथ सहयोगी के रूप में गए हुए थे, घनश्याम दास बिड़ला। अब क्या कुछ हुआ ये हम लोग जानते हैं, इनके नाम भी आप लोग याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि गांधी जी के कौन से पुत्र गए हुए थे, तो देवदास गांधी गांधी जी के साथ गए थे, और गांधी जी के सचिव महादेव देसाई ये भी गए हुए थे। मीरा बेन वो भी गांधी जी के साथ गई हुई थी। घनश्याम दास बिरला ये भी जो है गांधी जी के साथ गए हुए थे। बाकी एनी बेसेंट, मदन मोहन मालवीय ये लोग जो है अपने खर्चे पर गए हुए थे। अब यहाँ पर क्या होता है, ये भी जो ये जो golmej sammelan है ये भी असफल हो जाता है, मतलब इसमें भी कुछ हाथ नहीं लगता। यहाँ पर भी फिर से वही वाला मसला जो पिछले वाले में था ना, जो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली, क्योंकि जो मोहम्मद अली जिन्ना वगैरह हैं वो लोग भी अपना चौदह सूत्रीय मांग और जो आ, क्या कहते हैं बाबा साहेब अंबेडकर वो भी जो है दलितों के लिए अलग से निर्वाचक मंडल उसकी मांग पर अड़े हुए थे। लेकिन जो गांधी जी थे यहाँ पर इन सब के पक्ष में नहीं थे। तो इन सभी चीजों को लेकर के ये जो दूसरा golmej sammelan है ये भी सफल नहीं हो पाता है। और ये एक ना एक अगर देखा जाए तो जो अंग्रेज थे वो बिल्कुल यही चाहते थे कि ये जो golmej sammelan है उसमें कोई ढंग की बात न हो, ये लोग जो है आपस में जाति, अपना अपना वर्ग, अपना अपना धर्म, इस चीज को लेकर के लड़ते रहें और कोई हल न निकले। और कल को जो है ब्रिटिश सरकार बोले कि भाई हम लोग तो golmej sammelan बिठाए, एक नहीं तीन तीन बिठाए, आप ही लोग जो है झगड़ते रहते हो, लड़ते रहते हो, हम भी क्या करेंगे, पहले आप लोग जो है शांति बनाओ, एक साथ रहने का कोशिश करो। लेकिन जो अंग्रेज हैं वो खुद नीचे से जो है आ, माचिस लगाने का काम करते थे। तो ये भी जो है बिल्कुल असफल हो जाता है। कुछ चीजें याद रखिएगा, जो चर्चिल, ब्रिस्टल चर्चिल जो कि उस समय विपक्ष में थे ब्रिटिश सरकार में, तो इसने जो है कांग्रेस को काफी महत्व दिया गया था इसमें द्वितीय golmej sammelan में, तो इसको जो है विरोध किया था, कांग्रेस को आ, काफी महत्व दिया गया था। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को भारत में जो ब्रिटिश सरकार थी उसके बराबर का दर्जा दे दिया गया था। जो गांधी इरविन समझौता हुआ ना, उसके बाद जो कांग्रेस है वो भारत में ब्रिटिश सरकार के समतुल्य बराबर का दर्जा प्राप्त कर गया था। तो इस चीज का भी चर्चिल ने विरोध किया था, तो ये बात भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके बाद देखिएगा इसी में क्या हुआ, जो क्या कहते हैं, जो मैकडोनल्ड, उस समय जो प्रधानमंत्री था रैमजे मैकडोनल्ड, तो इसने जो है कुछ चीजें इसमें की, कुछ घोषणा की, मतलब आ, कोई बहुत बड़ी घोषणा नहीं की कि मतलब भारत को डोमिनियन स्टेटस दिया जाए या फिर ऐसा कुछ मिले। देखो जो तीनों golmej sammelan है ना, इसमें भारत के स्वतंत्रता का जो मुद्दा था वो कहीं भी नहीं उठाया गया। चाहे प्रथम golmej sammelan हो, द्वितीय golmej sammelan हो, तृतीय golmej sammelan हो, सबके सब अपना भाई हमको इतना इतना निर्वाचक मंडल दो, हमको इतना इतना सीट दो, बस इन्हीं सब चीजों में सब जो है उलझे रहे। और जो असल जो मुद्दा था, जो सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था ना, पूर्ण स्वराज्य चाहिए इस टाइप से, हालांकि वो कुछ दूसरी दूसरी मांगे थी उसमें, जैसे कि नमक कानून हो, दूसरी चीजें हो, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो लक्ष्य था पूर्ण स्वराज्य या फिर डोमिनियन स्टेटस, जो पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का डिमांड था, उस तक की बात नहीं की गई। डोमिनियन स्टेटस की बात नहीं की गई तो पूर्ण स्वराज्य भला कहां से बात करते। तो ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो यहां पर मैकडोनाल्ड ने कुछ घोषणाएं की द्वितीय golmej sammelan के बाद, उसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। दूसरे golmej sammelan से संबंधित कुछ घोषणाएं जो कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने की, इस तरह से आप लोग लिखिएगा। तो क्या क्या थी घोषणा भाई? सबसे पहला था जो काफी समय से भारत के जो मुस्लिम नेता हों या फिर कांग्रेस से जुड़े हुए नेता हों इसकी डिमांड कर रहे थे, वो था उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और सिंध को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाना। अगर मैं यहां पर भारत का नक्शा बनाऊं, ऐसा कुछ था, है ना भारत अपना, ये इस तरफ पूरा पाकिस्तान वाकिस्तान सब आ जाएगा। तो इसी तरफ है अपना उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, इस तरफ सिंध है, तो इसको जो है अलग प्रांत का दर्जा दिया गया। उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत अलग प्रांत, और जो सिंध है जो कि पहले बंबई प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आता था, उसको भी अलग प्रांत बनाने की घोषणा की गई, जो कि काफी समय से डिमांड की जा रही थी। इसके बाद देखिएगा दूसरा है भारतीय सलाहकारी परिषद की स्थापना। भारतीय सलाहकारी परिषद की स्थापना, इसकी भी घोषणा की गई रैमजे मैकडोनल्ड के द्वारा। उसके बाद तीसरा चीज है तीन विशेषज्ञ समितियों का गठन। तीन समितियां गठित की गई। कितनी समिति? तीन समिति गठित की गई। पहला था वित्त, दूसरा था मताधिकार और तीसरा था राज्य। देखो तीन विशेषज्ञ समिति गठित की गई, तीन। सबसे पहला था वित्त, सबसे पहला वित्त, दूसरा था मताधिकार, मताधिकार, तीसरा था राज्य। अब देखिएगा क्या हो रहा था कि उस समय वित्त को लेकर के भी काफी कुछ चल रहा था। मताधिकार भारतीय डिमांड कर रहे थे कि भारत में वयस्क मताधिकार दिया जाए। इसके अलावा राज्य, अलग-अलग राज्यों के गठन की भी मांग निरंतर उठ रही थी। तो यहां पर तीन समितियों का गठन किया गया, वित्त, मताधिकार और राज्य। इसके बाद चौथा है, यदि भारतीयों में सहमति नहीं हो तो माफ़ी चाहूँगा, यदि भारतीयों में सहमति नहीं हो सकी तो सर्वमान्य सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा की जाएगी। मतलब कि जो रैमजे मैकडोनाल्ड है उसने चौथी घोषणा ये की कि अगर भारतीयों में सर्वमान्य सहमति नहीं बन पाती, यहाँ मतलब जो मुस्लिम लीग हैं, दलित हैं, कांग्रेस हैं, हिंदू महासभा, ये सब जो है अपनी अलग-अलग चीजें बोल रहे हैं, कोई हमको इतना ज्यादा दो, कोई हमको इतना ज्यादा दो। तो यहाँ पर जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री है वो ये घोषणा करता है कि अगर भारत के लोग आपस में सहमति नहीं बना सकते हैं तो हम लोग जो है अपने तरफ से सर्वमान्य जो भी होगा वो जो है हम लोग सांप्रदायिक जो प्रणाली है, मतलब कि मुस्लिमों को इतना दे देंगे, दलितों को इतना दे देंगे, ये हम लोग अपने तरफ से बना लेंगे, अपने को जैसा ठीक लगे। ये जो है ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने घोषणा की। यदि भारतीयों में सहमति नहीं हो सकी तो सर्वमान्य सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा की जाएगी। ब्रिटिश सरकार जो है अपना बना लेगी और भारत के लोगों को बोलेगी कि भाई इसको आपको मानना होगा। तो ये चीज बोला गया। तो यहां पर आगे चल करके जो पूना समझौता होता है ना, वो इन्हीं सब चीजों के कारण होता है। मतलब कि जो ब्रिटिश सरकार थी वो दलितों को पृथक निर्वाचन का अधिकार देने पे तुल जाती है कि ठीक है दलितों को हम लोग दे देंगे, लेकिन जो महात्मा गांधी थे, कांग्रेस थे, वो नहीं चाहते थे कि दलितों को जो है हिंदुओं से अलग किया जाए। तो फिर बाद में फिर वो पूना समझौता होता है, जिसको हम लोग आने वाले वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से महात्मा गांधी जी और बाबा साहेब अंबेडकर दोनों के बीच जो है थोड़ा सा मनमुटाव भी होता है, चर्चा होता है, काफ़ी तीखा नोक झोंक भी होता है दोनों के बीच, देखेंगे अगले वाले वीडियो में। तो ये चीज़ घोषणा की गई, तो ये भी जो है बिल्कुल पूरी तरह से असफल रहा। अब यहाँ पर जो महात्मा गांधी जी वो फिर 28 दिसंबर 1931 को देश वापस लौट आते हैं। खत्म कब हुआ भाई? 1 दिसंबर 1931 को समाप्त हुआ। और गांधी जी कब वापस आए पूछा गया ये भी, 28 दिसंबर 1931 को गांधी जी देश वापस लौट आते हैं। और गांधी जी ने वापस आकर के एक वक्तव्य कहा था जो अक्सर पूछा जाता है। गांधी जी बोलते हैं कि मैं खाली हाथ लौटा हूं लेकिन अपने देश के नाम पर बट्टा लगने नहीं दिया, ये गांधी जी ने बोला। मतलब कि यहां पर जो सब के सब जो है ना अलग-अलग अपनी अपनी डिमांड रख रहे थे, अगर वो चीज पूरा हो जाता तो देश कहीं ना कहीं टूटना शुरू हो जाता। तो गांधी जी ने उस चीज को कहीं ना कहीं बचाया, तो उसीलिए वो बोलते हैं कि भाई मैंने जो है अपना, मैं खाली हाथ लौटा हूं लेकिन अपने देश का नाम खराब होने नहीं दिया, ये गांधी जी ने कहा था। अब 28 दिसंबर 1931 को गांधी जी वापस लौटे और 29 दिसंबर मतलब ठीक दूसरे दिन 1931, इंपॉर्टेंट डेट है, ध्यान रखेंगे। 29 दिसंबर 1931, मतलब कि गांधी जी इंग्लैंड से वापस आए, उसके ठीक दूसरे दिन गांधी जी ने पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू कर दिया। इससे पहले सविनय अवज्ञा आंदोलन कब स्थगित हुआ, तो देखिएगा, जो 5 मार्च 1931 को जो गांधी इरविन समझौता हुआ था, उस समझौतों के शर्त, जो शर्त था ना, उसमें एक शर्त ये भी था कि महात्मा गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर देंगे। तो यहां पर गांधी जी ने समझौते में हस्ताक्षर कर दिया, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त। तो कब समाप्त हुआ था? इसी समझौते के तहत 5 मार्च 1931 को सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया, समाप्त कर दिया गया। लेकिन जो golmej sammelan जिसमें गांधी जी भाग लेने गए थे, उसमें कोई कुछ हाथ नहीं लगा, इससे गांधी जी क्रुद्ध हो गए और वापस आकर के पुनः 29 दिसंबर 1931 को सविनय अवज्ञा आंदोलन फिर से शुरू कर दिया। तो इंपॉर्टेंट डेट है, ध्यान में रखिएगा। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप लोग ले सकते हैं। इसके बाद हम लोग जो है तृतीय golmej sammelan के बारे में बात करेंगे। तृतीय golmej sammelan, अच्छा ये जो द्वितीय golmej sammelan है ना, इसके बाद क्या हुआ, तो एक तो ये हुआ मतलब पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ, उसके बाद फिर पूना समझौता महात्मा गांधी जी और अंबेडकर के बीच पूना समझौता हुआ, और उसके बाद जाकर के आपका जो है तीसरा golmej sammelan शुरू होता है। तीसरा golmej sammelan उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको डेट वगैरह याद रखना है और कुछ छोटी मोटी चीजें जो मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो तीसरा golmej sammelan ये 17 नवंबर को शुरू हुआ, 17 नवंबर 1932, और ये चला 24 दिसंबर 1932 तक। इसमें कुल 46 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, मतलब कि अंग्रेजों ने जो है 46 प्रतिनिधियों को इसमें आमंत्रित किया था, 46 प्रतिनिधि, ध्यान रखना। इसमें बाबा साहेब अंबेडकर गए हुए थे, तो इनका नाम काफी पूछा जाता है। और इसमें अधिकतर सरकार के समर्थक और उदारवादी टाइप के लोगों को आमंत्रित किया गया था तीसरे golmej sammelan में। और इसमें ये जो तीसरा golmej sammelan था, इसमें भी कोई एकमत राय नहीं बन, मतलब कि ये भी सफल नहीं हो पाता है, ये भी असफल ही रहा। लेकिन फिर भी कुछ चीजें होती है, जो प्रथम golmej sammelan हो, दूसरा golmej sammelan हो, तीसरा golmej sammelan हो, तो इसमें जो भारत के जो प्रतिनिधि गए हुए थे तो उनका रवैया देखते हुए ब्रिटिश सरकार जो है कुछ अनुशंसाएं करती है, कुछ सुझाव प्रस्तुत करती है, और इन्हीं सुझावों के आधार पर एक श्वेत पत्र जारी किया जाता है, मतलब कि एक श्वेत पत्र प्रकाशित किया जाता है और उसमें इन तीनों golmej सम्मेलनों की जो भी अनुशंसाएं हैं, जो भी सार है, उसको प्रस्तुत किया जाता है श्वेत पत्र में। ध्यान रखेंगे, श्वेत पत्र जारी करके golmej sammelan की जो भी अनुशंसाएं थी उसको प्रकाशित की गई, ऐसे आप लोग बोलेंगे।
ये जो है मार्च 1933 में जारी हुआ था। ये जो श्वेत पत्र है कब जारी हुआ था? मार्च 1933 में। और यही जो श्वेत पत्र है आगे चल करके 1935 के अधिनियम का आधार बना। 1935 में आता है ना भारत शासन अधिनियम, तो उसका आधार क्या था? यही श्वेत पत्र जो मार्च 1933 में जारी हुआ था। और इस श्वेत पत्र में क्या था? जो golmej sammelan आयोजित किया गया था उसकी अनुशंसाएं इस श्वेत पत्र में प्रकाशित हुई थी। तो ये ध्यान रखना, आगे चल करके यही क्या बनेगा, 1935 का अधिनियम। अब क्या हुआ, ये जो श्वेत पत्र जारी हुआ ना, इसी के साथ इस, इसी के साथ इस श्वेत पत्र में जो अनुशंसाएं प्रकाशित की गई थी उन अनुशंसाओं को आ, उन अनुशंसाओं को ये विश्लेषण करने हेतु, माफी चाहूंगा, उन अनुशंसाओं को विश्लेषण करने हेतु एक समिति का गठन किया गया और इसी समिति के सुझावों के आधार पर आगे चल करके क्या हुआ, 1935 का अधिनियम बनाए जाने की शुरुआत हुई। मतलब कि ये जो समिति गठित की गई थी ना, इसी ने जो है एक नए नए संविधान बनाने की सुझाव दिया था, सिफारिश किया था कि आगे चल करके एक नया अधिनियम पारित किया जाए, एक नया अधिनियम लाया जाए। इससे पहले कब आया था अधिनियम? तो 1919 का अधिनियम। तो श्वेत पत्र में जो भी अनुशंसाएं थी उसके विश्लेषण के लिए एक समिति का गठन और उस समिति के सुझाव पर, उस समिति के सिफारिश पर 1935 के अधिनियम का आ, को लाया गया, उसका मसौदा वसौदा तैयार किया गया। तो ये सारा कुछ आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके बाद हम लोग अगले वाले वीडियो में पूना समझौता पर चर्चा करेंगे। फिर उसके बाद थोड़ा सा हम लोग देखेंगे जो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन का जो दूसरा चरण है, हरिजनोद्धार कार्यक्रम, उसके बाद फिर 1935 का अधिनियम। मुझे पूरी आशा है कि आप लोगों को आज का ये जो टॉपिक है ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। कुछ चीजें मैं फिर से रिवाइज करवा देता हूं। वायसराय थे लॉर्ड इरविन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे रैमजे मैकडोनाल्ड। तीन golmej sammelan हुआ था, पहले वाले में और तीसरे वाले में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। दूसरे वाले में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग लिया था, गांधी जी गए हुए थे। पहला, दूसरा, तीसरा तीनों golmej सम्मेलनों में बाबा साहब अंबेडकर इन्होंने भाग लिया था। ये काफी बार पूछा गया। वैसे तो और भी लोग थे जिन्होंने तीनों golmej सम्मेलनों में भाग लिया था, लेकिन वो उतना पूछा नहीं जाता है, बाबा साहेब अंबेडकर का अक्सर पूछा जाता है। तो आज का जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। मुझे पूरी आशा है कि आप लोगों को टॉपिक अच्छा लगा होगा। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा वीडियो को। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।